हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, हम लोगों ने एलटी शिक्षण अभिरुचि को लेकर एक विशेष सीरीज चलाई हुई है। तो इसी क्रम में आज का हमारा टॉपिक है बुद्धि यानी कि INTELLIGENCE। दोस्तों, यह टॉपिक काफ़ी इम्पोर्टेंट है। जितने भी आपके शिक्षण अभिरुचि से संबंधित टेस्ट होते हैं, इनमें बुद्धि से संबंधित क्वेश्चनों की भरमार रहती है। दोस्तों, यह टॉपिक काफ़ी विस्तृत भी है, तो इसलिए एक वीडियो में इसको कवर करना काफ़ी मुश्किल है, तो इसलिए इसमें कम से कम दो वीडियो की हमें ज़रूरत पड़ेगी। तो इस वीडियो में हम जानेंगे बुद्धि क्या है, उसके अर्थ और स्वरूप के बारे में जानेंगे, बुद्धि के प्रकार के बारे में जानेंगे, मानसिक योग्यता क्या होती है और इसके अलावा बुद्धि लब्धि के बारे में जानेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का टॉपिक है बुद्धि यानी कि INTELLIGENCE। बुद्धि क्या है? देखिए दोस्तों, मनुष्य एक बौद्धिक प्राणी है और बौद्धिक प्राणी होने की जो संज्ञा है ना, उसे सृष्टि के सभी प्राणियों से अलग बनाती है। ओके, क्योंकि सभी प्राणियों में बुद्धि नहीं है, मनुष्य में बुद्धि है, इसीलिए वो क्या कहलाता है? बुद्धिमान कहलाता है। बुद्धि के कारण ही उसको करनी और अकरनी में अंतर समझ में आता है। इसलिए हम कह सकते हैं कि मूर्त व अमूर्त की योग्यता को ही बुद्धि कहा जाता है। तो इसमें काफ़ी सारे मनोवैज्ञानिक हैं, इन्होंने बहुत सारी डेफिनेशंस दी है। अब थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस के बारे में, जो कि हमें पता होना बहुत ही आवश्यक हो जाता है। तो इसमें सबसे पहली डेफिनेशन है वेबस्टर की, जो कि काफ़ी सिंपल है और काफ़ी लॉजिकल भी है। तो बुद्धि ज्ञान ग्रहण करने की व उसको व्यवहार में लाने की योग्यता है। इन्होंने सिंपली ये बोल दिया कि जो बुद्धि है, आप ज्ञान ग्रहण करने की और जो आपने ज्ञान ग्रहण किया उसको आप व्यवहार में कैसे लाएँगे, उसकी योग्यता ही बुद्धि है, वो ही आपकी INTELLIGENCE है। ओके, इसके अलावा वेशलर, इनकी भी डेफिनेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट लगती है। इन्होंने बुद्धि एक समुच्चय या सार्वजनिक क्षमता है जिसके सहारे व्यक्ति उद्देश्यपूर्ण क्रिया करता है, विवेकशील चिंतन करता है तथा वातावरण के साथ प्रभावकारी ढंग से समायोजन करता है। काफ़ी अच्छी डेफिनेशन है। इन्होंने बुद्धि को एक समुच्चय या सार्वजनिक क्षमता माना है जिसके सहारे ही व्यक्ति कोई उद्देश्यपूर्ण क्रिया करता है, विवेकशील चिंतन करता है और वातावरण के साथ प्रभावकारी ढंग से समायोजन करता है। अगर बुद्धि होगी तो व्यक्ति अपने वातावरण के संग बहुत ही प्रभावकारी ढंग से एडेप्शन कर लेगा। इसके अलावा कोई भी क्रिया वो करेगा तो वो उद्देश्यपूर्ण होंगी और इसके अलावा वो विवेकशील चिंतन भी करेगा। ओके, इसके बाद कुछ फैक्ट्स जो कि इम्पॉर्टेंट है। देखिए, जो बुद्धि है उसका वैज्ञानिक स्वरूप सर्वप्रथम अमेरिकी मनोवैज्ञानिक थे स्पीयरमैन ने 1924 में इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी, उसमें इन्होंने वैज्ञानिक स्वरूप के बारे में बात कही है। इस पुस्तक का नाम है the nature of intelligence and the principle of cognition. ठीक है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट ये फैक्ट है, ये हो सकता है कि एग्जाम में आ जाए। ओके, इसके बाद देखिए कुछ और डेफिनेशंस हैं, उनको भी डिस्कस करना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट कुछ डेफिनेशन है जो कि पीई वर्णन के द्वारा दी गई हैं। इन्होंने जो बुद्धि कॉन्सेप्ट है ना उसके तीन अर्थ बताए हैं जो कि काफ़ी लोकप्रिय भी हुए हैं और काफ़ी आकर्षक भी हैं। इनके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं एक एक करके। सबसे पहले जननिक क्षमता के रूप में बुद्धि, यानी कि intelligence as a genetic capacity. इस अर्थ में जो बुद्धि है ना वो पूर्णता इन्होंने वंशागत मानी है। ठीक है ना, जो हैब थे, हेब, इन्होंने बुद्धि को वर्गीकृत किया तो इन्होंने माना कि ये आपकी टाइप ए बुद्धि है, या इसको हम कह सकते हैं बुद्धि ए या INTELLIGENCE ए भी इसको बोला जाता है। ठीक है ना, तो ए टाइप की बुद्धि है। ठीक है ना, तो ये एक तरह से बुद्धि का हम इसको कह सकते हैं जीनोटाइप, क्योंकि ये जीन पर डिपेंडेंट है। ठीक है ना, तो बहुत सिंपल है, आप इसको ध्यान में रखेंगे जीनोटाइप। तो जीनोटाइप ए भी इसको कह सकते हैं या जीनोटाइप भी कह सकते हैं। तो इसमें बुद्धि को व्यक्तित्व का एक अनुवांशिक गुण माना गया है कि जो आपके पास बुद्धि है वो आपको आपके पूर्वजों से या आपके माता-पिता से मिली है, ये इनका सिंपल सा मानना है। इसके बाद प्रेक्षित व्यवहार के रूप में बुद्धि। देखिए प्रेक्षित व्यवहार के रूप में व्यक्ति का मतलब यह है कि INTELLIGENCE एज ऑब्जर्व बिहेवियर, इसका मतलब यह है कि व्यक्ति के जीन एवं वातावरण की अंतःक्रिया का परिणाम ही बुद्धि है। ठीक, जिस सीमा तक व्यक्ति बुद्धिमा-, बुद्धिमत्तापूर्ण ढंग से व्यवहार करेगा उस सीमा तक उसे बुद्धिमान समझा जाएगा। ठीक, इसको बोलते हैं फिनोटाइप। मैं यहाँ पर लिख भी दे रहा हूँ फिनोटाइप, आप चाहो तो इसको उतार भी सकते हैं। ठीक है, फिनोटाइप। तो फिनोटाइप को जो हैब हैं इन्होंने INTELLIGENCE बी बोला। ठीक है ना, INTELLIGENCE बी यानी बुद्धि बी बोला। ठीक, इसके बाद तो आप समझ गए ना कि भाई इसमें क्या है कि जो बुद्धि व्यक्ति के जीन एवं वाता-, वातावरण की अंतः क्रिया का परिणाम होता है, यानी कि जो जीन और वातावरण उनके बीच में जो इंटरेक्शन होगा उसका परिणाम होता है बुद्धि। जिस सीमा तक व्यक्ति बुद्धिमत्तापूर्ण ढंग से व्यवहार करेगा उस सीमा तक उसको बुद्धिमान समझा जाएगा। इसके बाद आता है परीक्षण प्राप्तांक के रूप में बुद्धि, यानी कि INTELLIGENCE as a test score. तो इसका मतलब सीधा सा ये है कि बुद्धि वही है जो बुद्धि परीक्षण से मापी जाती है। ओके, यानी कि बुद्धि वही है कि जो बुद्धि परीक्षण से आप मापेंगे वही बुद्धि है। तो इसको क्या बोला गया? इसको बोला गया INTELLIGENCE सी। ओके, हैब ने इसको INTELLIGENCE सी बोला है। ओके, तो ये एक तरीके से क्रियात्मक परिभाषा है बुद्धि की। तो ये पीई वर्णन के द्वारा कैटेगराइज किया गया था। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये कॉन्सेप्ट हैं बुद्धि के, तो इसको आपने ध्यान में रखना है। ओके, इसके बाद अब आता है बुद्धि का अर्थ और परिभाषा, ये भी कुछ इंपॉर्टेंट है, इसको भी हम डिस्कस कर लेते हैं थोड़ा सा।
तो दोस्तों, बुद्धि का अर्थ एवं परिभाषा, बुद्धि क्या है, इसका स्वरूप क्या है, इसके संबंध में जितने भी शिक्षाविद हैं और मनोवैज्ञानिक हैं उनमें दोस्तों हमेशा से मतभेद रहा है। ठीक, कुछ मनोवैज्ञानिक इसको सीखने की योग्यता मांगते हैं, कुछ मनोवैज्ञानिक इसको अमूर्त चिंतन की योग्यता मानते हैं, कुछ इसको समायोजन मानते हैं कि भाई समायोजन करने की योग्यता है, और कुछ इसको समस्या समाधान की योग्यता के रूप में स्वीकार करते हैं। तो कई सारे जो मनोवैज्ञानिक और शिक्षाविद हैं इन्होंने बुद्धि की परिभाषा उन्हीं लक्षणों के आधार पर दी है। तो मैंने उनको यहाँ पर वर्गों में विभक्त किया है। जैसे सबसे पहला होता है समस्या समाधान की योग्यता, ठीक है ना। तो रेक्स नाइट थे, यहाँ पर इनका नाम भी लिखा हुआ है रेक्स नाइट, हालांकि ये वो डेफिनेशन नहीं है। रेक्स नाइट ने माना है कि बुद्धि वह योग्यता है जो लक्ष्य की पूर्ति तथा समस्या समाधान के निमित्त हमारे मन के विचारों को जागृत करती है, ठीक है। तो एक तरीके से इन लोगों ने, जैसे कि इसमें एक रेक्स नाइट है और एक है बर्ट, ठीक है, बर्ट और रेक्स नाइट इसको समस्या समाधान की योग्यता मानते हैं कि बुद्धि की मदद से अच्छी तरह से निर्णय किया जा सकता है, समझा जा सकता है और तर्क करने की योग्यता भी इसको माना जाता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बस मैं इसको यहाँ पर मैंने लिखा नहीं है, बस मैं आपको समझाते हुए चले जा रहा हूँ, बस उसको समझना है, ठीक है। इसके बाद अमूर्त चिंतन की योग्यता, अब इसमें कौन-कौन आते हैं, इसमें आते हैं देखिए सबसे पहला आता है बिने, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये नाम है। और इसके बाद आते हैं स्पीयरमैन, ओके, स्पीयरमैन, और इसके अलावा है टर्मैन, ओके। अब जो ये तीन मनोवैज्ञानिक हैं इनकी जो डेफिनेशन है वो ये बताती है कि बुद्धि अमूर्त चिंतन की योग्यता है, यानी किसी समस्या को समझना, उसके विषय में तर्क करना, किसी निश्चित निर्णय में पहुंचना, यही बुद्धि की आवश्यक क्रियाएं हैं, ओके। स्पीयरमैन भी इसी को, इसी का पक्ष लेते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि जो अमूर्त चिंतन करने की योग्यता है उसको बिने, स्पीयरमैन और टर्मैन द्वारा स्वीकारा गया है। इसके बाद सीखने की योग्यता, अब सीखने की योग्यता में कौन-कौन आते हैं, मैकडूगल आते हैं, ठीक है, और इसके अलावा बकिंघम आते हैं, ठीक है, और भी कई आते होंगे लेकिन ये इंपॉर्टेंट नाम है। तो ये क्या मानते हैं, ये एक तरीके से मानते हैं कि जो बुद्धि है ना वो सीखने या अनुभव का लाभ उठाने की योग्यता है, ओके। और बकिंघम तो सिंपली ये कहते हैं कि जो सीखने की योग्यता है वही बुद्धि है, ओके। इसके अलावा आता है समायोजन की योग्यता। अब समायोजन में कई सारे मनोवैज्ञानिक हैं, जैसे कि इसमें आते हैं कॉल्विन, क्रूज, ठीक है, और बर्ट, ये तीन मनोवैज्ञानिक हैं जो कि ये मानते हैं। इसके अलावा एक और इम्पोर्टेंट नाम है स्टर्न, ठीक, इनका भी नाम लेना मैं भूल गया था, काफ़ी इंपॉर्टेंट नाम है तीन ये। तो समायोजन की योग्यता क्या है, ठीक, आप जो ये मनोवैज्ञानिक हैं ये मानते हैं कि जो बुद्धि है ना वो नवीन एवं विभिन्न परिस्थितियों में अच्छी तरह से समायोजन करने की योग्यता है, ठीक। बट तो ये कहते हैं कि भाई नवीन परिस्थितियों के सापेक्ष में समायोजन करने की योग्यता को ही क्या बोला जाता है, बुद्धि बोला जाता है। इसी तरह से जो स्टर्न है उनकी डेफिनेशन भी कुछ इसी प्रकार की है। तो ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, यहाँ से आपको देखिए दोस्तों बहुत इजी हो जाएगा कि किसी का अगर कभी कथन आ गया ना तो आपको बस वो परिभाषा रटने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, आपको यहाँ से पता लग जाएगा कि भाई जो समायोजन की योग्यता है उसमें ये तीन आपके वैज्ञानिक थे, मनोवैज्ञानिक थे। तो इनके अनुसार आपको आसानी से आप एक तरीके से इम्प्रोवाइजेशन करके आसानी से आंसर दे सकते हैं कि ये परिभाषा इनकी रही होगी, ठीक है ना। कभी कभार होता है ना कि हमें कथन एज इट इज़ याद नहीं रहते हैं, लेकिन इन तीनों ने माना है या इन चारों ने माना है कि समायोजन की योग्यता ही एक्चुअली बुद्धि है। इसके बाद अगला आता है समन्वित परिभाषा। अब समन्वित परिभाषा का मतलब है कि एक तरीके से कंबाइंड जो डेफिनेशन है, तो वो मैंने यहाँ पर लिख दी है। देखिए जो रेक्स नाइट है, रेक्स नाइट का मानना है कि जो बुद्धि है वो मानसिक योग्यता है जिसके द्वारा हम किसी उद्देश्य की पूर्ति या किसी समस्या का समाधान करने के लिए संबंधित वस्तु एवं विचारों को सोचते हैं, ठीक है। बहुत सिंपल सी डेफिनेशन है। बुद्धि इन्होंने एक मानसिक योग्यता मानी है जिसके द्वारा हम किसी उद्देश्य की पूर्ति करते हैं या किसी समस्या का समाधान करने के लिए संबंधित वस्तुओं एवं विचारों को सोचते हैं। फिर भी जो रेक्स नाइट है वो कहीं ना कहीं समस्या समाधान से ही रिलेटेड इन्होंने डेफिनेशन दी है। तो ये इसकी समन्वित परिभाषा है, ठीक है। तो ये आई होप कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। इसके बाद आता है विद्यालय में बुद्धि परीक्षण के लाभ। अब देखिए विद्यालय में बुद्धि परीक्षण के क्या-क्या लाभ हो सकते हैं। सबसे पहले चुनाव हेतु, देखिए हम जो विभिन्न विषय हैं, जैसे माना आपके मैथ्स है या आपका साइंस है या आपका आर्ट का विषय है, ठीक है, या हम सपोज करो छात्रवृत्ति या फिर आपके सहगामी क्रियाएं होती हैं पाठ्य सहगामी, उनके चयन के लिए हम बुद्धि लब्धि के आधार पे बुद्धि परीक्षणों का चयन किया जाता है, ठीक है ना। तो जैसे आपके विभिन्न विषय हैं तो उनके चुनाव हेतु और या फिर हम कारणों के चुनाव हेतु, ठीक, तो बुद्धि लब्धि के आधार पर ही क्या होता है, बुद्धि परीक्षणों का चयन किया जाता है। इसके बाद आता है बालकों का वर्गीकरण। देखिए विद्यालय में बालकों का वर्गीकरण के लिए इन परीक्षणों की हमेशा से उपयोगिता रहती है, जो भी हम बुद्धि परीक्षण करते हैं, ठीक है ना। और इसके बाद आता है मार्गदर्शन हेतु, क्योंकि जब आपने बालकों का वर्गीकरण कर दिया, आप आपको पता चल गया कि भाई प्रतिभाशाली कौन है इसके बाद मंद बुद्धि कौन है, जड़ बुद्धि कौन है। जब आपको इनका पता लग गया तो आप उनको क्या करेंगे, मार्गदर्शन करेंगे। तो मार्गदर्शन करने के लिए क्या होता है, बालकों को जितने भी आपके शैक्षणिक या व्यावसायिक निर्देशन के लिए बुद्धि परीक्षण की आवश्यकता होती है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये तीन चीज़ों का आप ध्यान में रखेंगे, चुनाव के लिए, बालकों का वर्गीकरण के लिए और मार्गदर्शन के लिए, ठीक है ना। तो ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक। इसके बाद आता है बुद्धि के प्रकार। अब बुद्धि के प्रकार कौन-कौन से हैं दोस्तों? थॉर्नडाइक ने बुद्धि को तीन प्रकार का बताया है। इसके अलावा गैरेट का भी वर्गीकरण है, उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। थॉर्नडाइक के अनुसार तीन टाइप की बुद्धि होती है, एक होती है अमूर्त बुद्धि, सामाजिक बुद्धि और यांत्रिक बुद्धि, ठीक है ना। यांत्रिक बुद्धि को मूर्त बुद्धि भी बोला जाता है। तो मूर्त, अमूर्त और सामाजिक बुद्धि एक तरीके से जो दोनों का वर्गीकरण है वो एक ही तरीके का है। इसको अभी हम आगे डिस्कस कर लेंगे, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत जो डिफरेंस है उसको हमने यहाँ पर आ, समझाने का प्रयास किया, ठीक है ना। तो देखिए दोस्तों, अगर हम बात करें अमूर्त बुद्धि की, देखिए अमूर्त बुद्धि क्या होती है। अमूर्त बुद्धि का प्रयोग एक्चुअली ज्ञाना, हम कहते हैं ना ज्ञानार्जन के लिए किया जाता है, कि ज्ञानोपार्जन के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना। जैसे कि आप समझ लीजिए कि आप शब्द हैं, प्रतीक या समस्या समाधान करना चाहते हैं, उनको अमूर्त रूप में प्रयोग करते हैं और अमूर्त बुद्धि का ही उसमें आप प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना। जैसे आप अमूर्त विषयों के बारे में आप चिंतन करने की जो क्षमता होती है ना दोस्तों, उसी को अमूर्त बुद्धि बोला जाता है, यानी कि एब्स्ट्रैक्ट INTELLIGENCE उसको बोला जाता है, ठीक। तो इसमें क्या होगा, व्यक्ति जो शब्द हैं, प्रतीक हैं या अन्य अमूर्त चीज़ों के सहारे अच्छे से चिंतन कर लेता है। देखिए दोस्तों, एब्स्ट्रैक्ट या अमूर्त होता क्या है? देखिए मूर्त का मतलब क्या है, जो कि आपको दिखाई देता है। मूर्त का मतलब है जो आपको दिखाई देता है। अमूर्त का मतलब यह है कि आपके मानसिक से संबंधित है, ठीक है ना। इस चीज़ को आपने ध्यान में रखेंगे, ठीक। तो इस प्रकार की क्षमता वैसे किस में होती है, जैसे दार्शनिक हैं या कलाकार हैं या कहानीकार हैं, तो वो लोग क्या करते हैं, उनकी जो INTELLIGENCE है वो एब्स्ट्रैक्ट INTELLIGENCE कहलाती है, ठीक। तो आप इसको समझ लीजिए कि अमूर्त विषय के बारे में चिंतन करने की क्षमता को ही अमूर्त बुद्धि कहा जाता है, ठीक है ना। सीधी सीधी बात है, ये ज्ञानोपार्जन के लिए प्रयोग की जाती है, ओके। और हम कह सकते हैं जितने शब्द हैं, प्रतीक हैं, समस्या समाधान आदि के रूप में अमूर्त रूप में हम क्या करते हैं, अमूर्त बुद्धि का ही प्रयोग करते हैं। इसके बाद आती है सामाजिक बुद्धि। देखिए इस बुद्धि के द्वारा व्यक्ति समाज में समायोजन करता है, ठीक है, ओके, और एक तरीके से विभिन्न व्यवसायों में सफलता भी प्राप्त करता है, ठीक। तो सामाजिक बुद्धि से तात्पर्य कैसी आ, सामान्य क्षमता से है, जिसके सहारे व्यक्ति अन्य व्यक्तियों के संग ठीक से समायोजन करता है, यानी कि उनको ठीक ढंग से वो समझ लेता है और व्यवहार कुशलता भी दिखाता है। तो ऐसे जो लोग होते हैं उनके सामाजिक संबंध हमेशा क्या होते हैं, अच्छे होते हैं, ठीक है। तो ये होती है सामाजिक बुद्धि, ओके। इसके बाद आती है यांत्रिक बुद्धि।
अब यांत्रिक बुद्धि का क्या मतलब है? देखिए, इस बुद्धि के सहायता से जो व्यक्ति है ना, वो यंत्रों तथा भौतिक वस्तुओं का परिचालन आसानी से कर लेता है। ऐसे व्यक्ति क्या होते हैं, जैसे इंजीनियर हैं, मैकेनिकल हैं, या आपके टेक्नी टेक्निकल लोग होते हैं या तकनीशियन होते हैं, तो ऐसे लोग क्या होते हैं, यांत्रिक बुद्धि वाले होते हैं, ठीक। तो इसको वैसे अमूर्त बुद्धि भी कहा जाता है। बाकी आगे जो गैरेट है, गैरेट का जो वर्गीकरण है वो भी कुछ इसी तरीके का है। उनके अनुसार तीन टाइप की बुद्धि होती है, मूर्त बुद्धि, अमूर्त बुद्धि और सामाजिक बुद्धि। अब देखिए, जैसे कि मैंने पहले ही बोला, जो मूर्त बुद्धि से तात्पर्य वैसी मानसिक या हम कह सकते हैं मानसिक क्षमता से होता है जिसके सहारे व्यक्ति मूर्त या ठोस वस्तुओं के महत्व को समझता है, ठीक है ना, और उनके बारे में वो सोचता है और उनमें आवश्यकता अनुसार परिवर्तन लाकर उनको उपयोगी बनाता है। जैसे कि यांत्रिक बुद्धि में होता है, आप यंत्रों के महत्व को समझते हो ना, तो वही चीज़ है कि आप यंत्रों को का प्रयोग करना किस तरीके से सीखते हैं। तो मूर्त का मतलब क्या है, जो ठोस वस्तुएं जो आपके सामने हैं, तो आपने क्या करना है, उनके महत्व को समझना है, उनके बारे में सोचना है और उनको परिवर्तन लाके उनको उपयोगी बनाना है। तो इसको एक तरीके से व्यवहारिक बुद्धि भी कहा जाता है, यानी कि प्रैक्टिकल INTELLIGENCE भी इसको कहा जाता है, ठीक है ना। तो इसलिए मूर्त बुद्धि को दोस्तों यांत्रिक बुद्धि भी कहा जाता है, क्योंकि इसका संबंध सीधे-सीधे यंत्रों और मशीनों से है, ठीक है। क्योंकि आपने देखा होगा कई जो व्यक्ति होते हैं वो यंत्रों और मशीनों के कार्य में विशेष रूप, रूप से रुचि लेते हैं। तो ऐसे जो व्यक्ति होते हैं ना, वो अच्छे कारीगर बनते हैं, अच्छे मैकेनिक बनते हैं, अच्छे इंजीनियर बनते हैं, ठीक। तो इस चीज़ को आपने ध्यान में रखना है। इसके बाद जैसे कि मैंने अभी डिस्कस किया था अमूर्त बुद्धि, भाई अमूर्त बुद्धि का जो संबंध है वो तो क्या है आपका एब्स्ट्रैक्ट नॉलेज, यानी कि पुस्तकीय ज्ञान से इसका सीधा सीधा सा संबंध है, ठीक। तो जिस व्यक्ति में ऐसी बुद्धि होती है उसमें ज्ञान को अर्जन करने की विशेष क्षमता होती है, या फिर हम कह सकते हैं वो उसमें विशेष रुचि लेता है। तो ऐसे व्यक्ति क्या होते हैं, अच्छे वकील, डॉक्टर, दार्शनिक, अभी हमने बोला कलाकार, चित्रकार, साहित्यकार, इस टाइप के बनते हैं, ठीक। सामाजिक बुद्धि, फिर से मैंने पहले ही बोला कि इस बुद्धि का संबंध एक तरीके से व्यक्तिगत और सामाजिक कार्यों से होता है। जिस व्यक्ति में बुद्धि होगी वो मिलनसार होगा, सामाजिक कार्यों में रुचि लेने वाला होगा, ठीक है ना। तो ऐसे जो व्यक्ति होते हैं वो अच्छे तरीके से क्या बनते हैं, नेता बनते हैं, व्यवसायी, मंत्री ना, कूटनीतिज्ञ, सामाजिक कार्यकर्ता, इस टाइप के लोग इस बुद्धि वाले बनते हैं। तो I hope कि आपको इसको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। गैरेट और थॉर्नडाइक का वर्गीकरण एक ही टाइप का है। जनरली वैसे थॉर्नडाइक का पूछा जाता है, तो थॉर्नडाइक के अनुसार तीन टाइप की बुद्धि होती है, अमूर्त बुद्धि, मूर्त बुद्धि, सामाजिक बुद्धि। मूर्त को तुम यांत्रिक बुद्धि भी बोल दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इस तरीके से क्योंकि ये अलग-अलग दिए गए हैं तो मैंने इनके बीच का जो डिफरेंस है वो आपको बताने की कोशिश करी है। इसको आप अच्छे से I hope कि आप समझ गए होंगे, ठीक है। इसके बाद आता है मानसिक आयु, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मेंटल एज।
तो देखिए दोस्तों, मानसिक आयु का जो विचार है वो सर्वप्रथम बिने ने प्रस्तुत किया था। इसका प्रयोग उन्होंने अपने बिने साइमन मापदंड में किया था। 1908 में जो प्रकाशित हुआ था इनका 1908 में बिने साइमन मापदंड था, वहाँ पर इन्होंने दोस्तों इसका प्रयोग किया था। तो मानसिक आयु से क्या तात्पर्य? मानसिक आयु से वो तात्पर्य है कि वो आयु जिसे कोई व्यक्ति किसी बुद्धि परीक्षण के आधार पर प्राप्त करता है। बहुत सिंपल है, ठीक है ना। तो यदि सपोज करो कि कोई बालक है, वो पाँच वर्ष के बालकों के औसत वर्ग के लिए निर्धारित बुद्धि परीक्षण के प्रश्नों को अगर वो हल कर देगा तो उसकी मानसिक आयु पाँच साल मानी जाएगी या पाँच वर्ष मानी जाएगी। समझ रहे हैं ना कि इसमें क्या होना है कि एक व्यक्ति है, वो अगर सपोज करो एक पाँच वर्ष का बालक है तो पाँच वर्ष के बालकों के लिए एक बुद्धि परीक्षण होता है, ठीक है ना। अगर वो पाँच वर्ष का बालक उस बुद्धि परीक्षण के प्रश्नों को हल कर लेगा जो कि पाँच वर्ष की बालकों के लिए बनाया गया है, तो उसकी मानसिक आयु पाँच साल मानी जाएगी, ठीक है। अगर वो छः वर्ष के बालकों के निर्धारित प्रश्नों को हल कर देगा तो उसकी मानसिक आयु छः साल मानी जाएगी, भले ही उसकी रियल एज पाँच साल हो। समझ रहे हैं क्या कहने का मतलब है, ठीक है ना। इसी तरह से अगर एक बालक पाँच साल का है और वो चार वर्ष के बालकों के लिए निर्धारित बुद्धि परीक्षणों को सॉल्व करता है तो वो उसकी जो मानसिक आयु है वो चार साल कहलाएगी। इस तरीके से हमें कह सकते हैं कि वो औसत दर्जे का कहलाएगा, क्योंकि वो अपनी आयु के बालकों, हम कह सकते हैं ना, अपनी आयु के बालकों के लिए जो बुद्धि परीक्षण बनाए गए हैं ना, उनको वो सॉल्व नहीं कर सकता है, तो वो पिछड़ा हुआ बालक कहलाएगा, ठीक है ना। यानी कि समझ रहे हैं ना, पिछड़ा हुआ बालक कहलाएगा, क्योंकि अगर वो पाँच साल का है तो उसको पाँच साल के लिए जो पाँच वर्ष के बाल, हम कह सकते हैं ना, पाँच साल के जो बालकों के लिए जो निर्धारित बुद्धि परीक्षण है उनके प्रश्नों को उसको हल करना चाहिए, ठीक है। ये चीज़ को आपने ध्यान में रखना है। तो ये है मानसिक योग्यता, बहुत सिंपल है, ठीक है। पाँच वर्ष के बालक है, पाँच साल की अगर बुद्धि परीक्षणों को हल कर लेता है, पाँच साल के बालकों के लिए जो स्टैंडर्डाइज बुद्धि परीक्षण है उनको हल कर देता है, तो उसकी मानसिक आयु पाँच साल कहलाएगी। बहुत सिंपल है, आई होप कि आपको ये अच्छे से समझ में आ गया। इसके बाद इन्होंने जो कुछ मनोवैज्ञानिक हैं उनकी डेफिनेशन को भी पढ़ना जरूरी हो जाता है। गेट्स और अदर की कुछ डेफिनेशन है, इनके अनुसार जो मानसिक आयु हमें किसी व्यक्ति की बुद्धि परीक्षण के समय बुद्धि परीक्षण द्वारा ज्ञान, ये सॉरी ये ज्ञात होगा, ठीक है ना, ज्ञात की जाने वाली सामान्य मानसिक योग्यता के बारे में बताती है। ठीक हो गया। तो मानसिक आयु क्या है कि हमें किसी व्यक्ति की बुद्धि परीक्षण के समय बुद्धि परीक्षण द्वारा ज्ञात की जाने वाली सामान्य मानसिक योग्यता के बारे में बताती है, जैसा कि अभी हमने इतना डिस्कस कर लिया। ठीक है, तो मानसिक योग्यता का कॉन्सेप्ट आई होप कि आपके अच्छे से समझ में आ गया होगा कि आप पाँच साल के हैं तो आपके लिए एक पाँच साल का एक निर्धारित टेस्ट होगा। अगर आप उस टेस्ट को कर लेते हैं सफल, यानी सफलतापूर्वक उसको सॉल्व कर लेते हैं, तो आपकी मानसिक आयु पाँच साल कहलाएगी। ठीक है ना, बहुत सिंपल है। इसके बाद आता है बुद्धि लब्धि यानी कि आईक्यू, इंटेलिजेंट क्वोशेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बुद्धि लब्धि क्या है? देखिए, बुद्धि लब्धि से बालक या व्यक्ति की सामान्य योग्यता के विकास की गति को पता चलता है, यानी कि उसके सामान्य योग्यता में कितना विकास हो रहा है इसके बारे में आईक्यू यानी कि इंटेलिजेंट क्वोशेंट से पता लगता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है बुद्धि लब्धि, ठीक है ना। बुद्धि लब्धि को मापने के लिए या हम कह सकते हैं बुद्धि को मापने के लिए सबसे पहला जो परीक्षण है या बुद्धि परीक्षण है वो बिने तथा साइमन ने 1905 में विकसित किया गया, किया था। इस परीक्षण में बुद्धि को मानसिक रूप के, या हम कह सकते हैं ना, मानसिक आयु के रूप में मापकर अभिव्यक्ति किया गया था। तो यानी इन्होंने एक तरीके से मानसिक आयु का इसमें प्रयोग किया था। इन्होंने बताया कि बुद्धि को हम मानसिक आयु की मदद से माप सकते हैं, ठीक है ना, जो इन्होंने सबसे पहला परीक्षण किया था, किसने? बिने और साइमन ने, ठीक है, इसको आप ध्यान में रखेंगे। इसके बाद क्या हुआ कि 1916 ईस्वी में बिने साइमन परीक्षण पे जो सबसे महत्वपूर्ण संशोधन है वो टर्मन ने स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय में किया। इस संशोधन में इन्होंने क्या किया कि आईक्यू यानी बुद्धि लब्धि के संप्रत्यय को ये लेकर आए, यानी कि आईक्यू के कॉन्सेप्ट को ये लेकर आए और बुद्धि को मापने में इन्होंने मेंटल एज की जगह पे आईक्यू का प्रयोग किया। बहुत सिंपल है, ठीक है। तो फैक्ट समझ में आ गए। सबसे पहले कौन थे? बिने और साइमन। इन्होंने क्या किया कि बुद्धि को मापने के लिए पहले मानसिक आयु का प्रयोग किया। उसके बाद 1916 में जो टर्मन हैं इन्होंने स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय में बहुत ज़्यादा, या हम कह सकते हैं बहुत इंपॉर्टेंट संशोधन किया और इस संशोधन में इन्होंने मानसिक आयु की जगह पे बुद्धि लब्धि का एक कॉन्सेप्ट यानी आईक्यू का एक कॉन्सेप्ट लेकर आए, जिससे कि बुद्धि मापन में इसका प्रयोग होने लगा, ठीक है। तो बहुत सिंपल है इसका फॉर्मूला। इसका फॉर्मूला क्या होता है? आईक्यू मैं यहाँ पर लिख भी देता हूँ, आईक्यू बराबर आपका क्या होता है, ये होता है mental age divided by actual age, ठीक है, या आपकी क्रोनोलॉजिकल एज इनटू हंड्रेड। ये इसका फॉर्मूला है, ठीक है। मेंटल एज कैसे पता लगेगी, अभी हमने डिस्कस कर लिया है। एक बुद्धि परीक्षण बना होगा स्टैंडर्डाइज, जो बच्चा उसको हल कर लेगा तो उससे उसकी मानसिक आयु पता लग जाएगी। उसकी जो वास्तविक आयु है या तैथिक आयु है उसका हमें पहले से ही पता होगा उसके बर्थ सर्टिफिकेट के आधार पर। उसको हम गुणा कर देंगे हंड्रेड से तो हमें उसकी मानसिक आयु सॉरी बुद्धि लब्धि हमें आसानी से मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आगे इसका फॉर्मूला लिखा हुआ है कि मानसिक आयु डिवाइडेड बाय वास्तविक आयु इंटू हंड्रेड, ये है दोस्तों आईक्यू का फॉर्मूला, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो ये आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट ये एक फॉर्मूला है बुद्धि लब्धि का, कहीं ना कहीं इसका प्रयोग आपका आगे भी जाके हो सकता है, काफ़ी इस पर बेस्ड कोई न्यूमेरिकल आ सकता है तो आप उसको भी आसानी से हल कर सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर कुछ बुद्धि लब्धि के हमने लिखे हैं, आ, हम कह सकते हैं आईक्यू के बारे में कुछ लिखा हुआ है और कैटेगराइज किया गया है कि अगर किसी की बुद्धि लब्धि का मान जिस रेंज में होगा तो वो जो बालक है वो किस श्रेणी के अंतर्गत आएगा। तो अगर किसी का आईक्यू 140 या इससे अधिक होता है तो वो प्रतिभाशाली बालक कहलाता है, यानी कि वो जीनियस कहलाता है, ठीक है। इसके बाद अगर किसी की बुद्धि लब्धि यानी आईक्यू अगर 120 से एक सौ उनचालीस तक होती है तो वो अति श्रेष्ठ श्रेणी में आता है, यानी कि वेरी सुपीरियर में आता है। इसके बाद किसी का आईक्यू अगर 110 से 119 तक है, ठीक है, तो वो श्रेष्ठ की श्रेणी में आ जाता है, यानी कि सुपीरियर की श्रेणी में आ जाता है। 90 से 109 के बीच में जो होता है वो सामान्य होता है बंदा, यानी कि नॉर्मल में आता है। इसके बाद 80 से 89 में वो बंदा मंद पड़ जाता है, यानी डल, ठीक है, यानी कि आप जैसे 90 से नीचे आते हैं ना तो आप एक तरीके से डल हो जाते हैं। तो सामान्य में 90 से 109 या हम इसको 110 भी कह सकते हैं, तो 90 से 110 के बीच के जो लोग होते हैं वो नॉर्मल होते हैं, ठीक है। इसके बाद अगर 70 से 79 है तो वो सीमांत मंद बुद्धि कहलाएगा, ठीक है, या हम इसको कह सकते हैं border line feeble minded, okay. और इसके बाद जो 60 से 69 होगा वो मूढ़ बुद्धि कहलाएगा। यहाँ पर मूढ़ लिख गया है, मूढ़ हो गए, मूढ़ बुद्धि यानी मोरॉन बोलते हैं इसको ना, कभी कभार हम बोल देते हैं ना मोरॉन, सच ए मोरॉन, तो मोरॉन, ठीक।
और इसके बाद अगर आप, इसके बाद अगर सिक्सटी से कम है, यानी कि 20 और 59 तक है, तो उसको हम बोलेंगे हीन बुद्धि, हीन बुद्धि, ठीक है। और इसके बाद अगर 20 से भी कम है तो उसको जड़ बुद्धि यानी इडियट बोला जाता है। तो ये हैं दोस्तों बुद्धि को हम कह सकते हैं बुद्धि लब्धि के मान और उसके अर्थ, ठीक है ना। ये इनके मान हैं और ये इनके अर्थ हैं। तो अगर किसी का आईक्यू 140 से ज़्यादा है तो वो जीनियस यानी कि प्रतिभाशाली बालक की श्रेणी में आता है। ये श्रेणियाँ आप याद कर लीजिएगा, ये रेंज आप याद कर लीजिएगा, क्योंकि हो सकता है कि इस पर बेस्ड क्वेश्चन वहाँ आ जाए, ठीक है। तो ये आपका था दोस्तों आईक्यू, ठीक है। इस पर बेस्ड मैं आपको एक न्यूमेरिकल करा देता हूँ ताकि आपके लिए बहुत ही सिंपल हो जाए, ठीक है। जैसे सपोज करो उदाहरण के लिए, अगर एक बालक की मानसिक आयु 20 साल है, अगर एक बालक की मानसिक आयु मैं यहाँ पर लिख देता हूँ मेंटल एज आप कैसे निकालेंगे, मेंटल एज है 20 साल, ठीक है, और उसकी जो क्रोनो, क्रोनोलॉजिकल एज यानी सी ए वो आपकी 16 साल है, ठीक है। यानी एक 16 साल का बच्चा, आप इसका मतलब समझिए, एक 16 साल का बच्चा 20 साल के बच्चों के लिए निर्धारित बुद्धि परीक्षण के सवालों को सॉल्व कर लेता है, ये इसका मतलब है। यानी कि वो है तो 16 साल का, लेकिन उसकी जो मानसिक आयु है वो 20 साल के बच्चे के बराबर है, यानी कि वो 20 साल के बच्चे के लिए बनाए गए बुद्धि परीक्षणों को आसानी से सॉल्व कर लेता है, ठीक है ना। तो अब उसकी बुद्धि लब्धि कितनी होगी, तो उसकी जो बुद्धि लब्धि होगी ना, आईक्यू होगी, वो हो जाएगी जो अभी हमने पढ़ा formula M A upon C A into hundred, नीचे लिखा हुआ भी है ये फॉर्मूला। तो अगर हम इसको सॉल्व करेंगे दोस्तों तो क्या हो जाएगा, एम ए यानी हो जाएगा बीस बट्टे सोलह गुणा सौ, ठीक है। अब आप इसको सॉल्व करिए तो देखिए चार चक्को होता है सोलह, चार पंजे होता है बीस, और ये हो जाएगा पच्चीस, पच्चीस पंजे होता है एक सौ पच्चीस, यानी कि उसकी दोस्तों आईक्यू 125 है। अब आप देखिए 125 किसी का आईक्यू है तो वो किस श्रेणी में आएगा, देखिए यहाँ पर से आपको पता लग जाएगा 125 से एक सौ उनचालीस, यानी 120 से एक सौ उनचालीस के बीच का बंदा क्या होता है, अति श्रेष्ठ होता है, ठीक है, अति श्रेष्ठ है, ठीक, यानी कि वो अति श्रेष्ठ है, अभी भी वो प्रतिभाशाली नहीं बना। तो आप ये देखिए कि एक सपोज करो एक बंदा 140 का आईक्यू है तो क्या चाहिए, अगर किसी के बंदे का आईक्यू 140 का है तो क्या है, मैं आपको निकाल के बताता हूँ। सपोज करो दोस्तों एक बच्चे की मेंटल एज है 24, ठीक है, और उसकी जो क्रोनोलॉजिकल एज है वो है 16, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि अगर एक बच्चा 16 साल का है लेकिन वो 24 साल की आयु के, हम कह सकते हैं एक, अब 24 साल की आयु का तो युवक हो जाएगा, तो उसके बराबर के अगर वो उसके लिए जो निर्धारित बुद्धि परीक्षणों के क्वेश्चंस को अगर वो सॉल्व कर देता है तो वो दोस्तों प्रतिभाशाली बन जाएगा। कैसे बन जाएगा, देखिए ऐसे बनेगा। हम उसकी आईक्यू निकालेंगे, आईक्यू कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी चौबीस बट्टे सोलह गुणा सौ, ठीक है। अब आप इसको काटिए, चार को सोलह, चार छीके चौबीस, अब चार से अगर आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा, ठीक है। तो 25 और 25 छीके कितना होता है, 150, 25 पंजे 125 होता है ना, तो 25 छीके कितना हो गया 150। तो इसका मतलब ये है कि इसका आईक्यू है 150। तो अगर किसी बालक का आईक्यू 140 से ऊपर हो जाता है तो वो प्रतिभाशाली यानी कि जीनियस कहलाएगा, ठीक है ना। तो अगर एक 16 साल का बच्चा 24 साल के युवक के लिए या बच्चे के लिए, चलो बच्चे ही मान लेते हैं, बच्चे के लिए जो परीक्षण बनाया गया है उनको अगर वो सॉल्व कर लेगा तो वो प्रतिभाशाली बालक कहलाएगा। इवन 24 क्या, उससे ऊपर भी अगर हम कहें तो 24 क्या, अगर वो 22 साल के भी कर लेगा तो भी वो क्या कहलाएगा, प्रतिभाशाली कहलाएगा। इसको आप सॉल्व करके घर में देख सकते हैं, ठीक है ना। तो 22 साल की एज का भी अगर वो करेगा तो भी वो अराउंड पे 140 से ऊपर अराउंड पे निकल जाएगा, ठीक है ना। आप इसको ट्राई करके देख लेना मैथमेटिक्स में। मैं चलो यहाँ पर देख लेता हूँ, 22 बट्टे अगर आपका 16 है गुणा अगर हम 100 करेंगे तो आपका हो जाएगा दो अट्ठे ग्यारह, तो ये हो जाएगा आपका चार दूनी आठ और ये हो गया आपका 25। और फिर जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, two seven five divided by two, okay, तो टू वन जा टू और यहाँ पर हो जाएगा टू थ्री जा सिक्स, ओके कोई बात नहीं, थोड़ा सा एक करीब आ रहा है, और दो सत्ते चौदह, तो कोई बात नहीं, ट्वेंटी टू नहीं ट्वेंटी थ्री तक, ठीक है ना, तेईस साल तक, ठीक है। मैं इसको करेक्ट कर लेता हूँ, तेईस साल तक। अगर वो तेईस साल तक का भी होगा तो वो क्या कर लाएगा, एक तरीके से बुद्धि लब्धि को, मतलब एक तरीके से उसका जो एवरेज आईक्यू है अगर उसका 140 के पास या उससे अधिक हो जाएगा, ठीक है ना, हम ये कह सकते हैं। तो 23 साल यानी कि एक बंदा है 16 साल का, अगर वो 23 साल से ऊपर तक के बच्चे का अगर वो बुद्धि परीक्षण सॉल्व कर लेता है तो वो दोस्तों क्या कहलाएगा, इंटेल, मतलब हम कह सकते हैं कि वो जीनियस कहलाएगा, ठीक। ये चीज़ को आपने ध्यान में रखना है। बस मेरे का, मेरा जो मोटिव है आपको ये समझाना है कि बुद्धि लब्धि से हम किस तरीके से मेजरमेंट करते हैं, ठीक है ना। आप इसको मतलब सिंपली इसको ना सिर्फ थ्योरेटिकली आपको इसको न्यूमेरिकली भी समझना है, न्यूमेरिकल से आपको इसको थ्योरेटिकली भी समझना है, ठीक है ना। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आई होप कि आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आएगा। वीडियो थोड़ा लंबा हो गया लास्ट में कॉन्सेप्ट आपको समझाने के चक्कर में, लेकिन कोई बात नहीं, कभी कभार वीडियो थोड़ा लंबी भी हो जाती है, लेकिन आई होप कि इससे आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। आप मुझे एग्जैक्टली बताइएगा कि 140 या इससे अधिक के लिए 16 साल के बच्चे की कितनी मेंटल एज होनी चाहिए। मैं देखना चाहूँगा कि आप में से कितने लोग सही आंसर देते हैं। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। इसमें अगली वीडियो में हम काफ़ी चीज़ें बुद्धि के बारे में डिस्कस करेंगे। Till then take care and good bye.